शिक्षा विभाग का ये दायित्व है कि वो अच्छे से डॉक्यूमेंट्स वेरिफिकेशन करे, लेकिन शिक्षा विभाग ने लापरवाही किया है, जिसके वजह से ये सारी जो समस्याएं उत्पन्न हुई वो सिर्फ शिक्षा विभाग की लापरवाही से। bpsc ने पहले भी कहा था कि पहले जो सीटेट अपीयरिंग या कोई अपीयरिंग में फॉर्म भरे उनका डॉक्यूमेंट्स लेंगे हम, मार्कशीट लेंगे, उसके बाद रिजल्ट जारी करेंगे। लेकिन शिक्षा विभाग ने हड़बड़ी किया कि हमको एकदम रिजल्ट चाहिए, कल चाहिए, कल चाहिए, तो इस स्थिति में उन्होंने रिजल्ट जारी कर दिया। डॉक्यूमेंट्स वेरिफिकेशन शिक्षा विभाग ने कहा हम खुद करवाएंगे, तो इस वजह से ये परिस्थिति पैदा हुई है।
बिहार सरकार बड़े पैमाने पर बिहार में शिक्षकों की नियुक्ति कर रही है और नियुक्ति पत्र भी दिया गया है। 2 तारीख को बड़े पैमाने पर गांधी मैदान में नियुक्ति पत्र बांटा जाएगा, लेकिन ठीक उसके पहले लगातार bpsc कार्यालय जो है हजारों की संख्या में अभ्यर्थी यानी शिक्षक अभ्यर्थी अपनी मांगों को लेकर के पहुंच रहे हैं। इन्हीं सब मुद्दों को लेकर के हमारे साथ छात्र नेता दिलीप कुमार लगातार जो है बिहार के युवाओं के लिए यानी शिक्षा की बात करें, तैयारी करने वाले हर एक एग्जाम पर अपनी बातों को रखते हैं। और साथ ही आपको बताते चले कि जब bpsc का एग्जाम हुआ तो इन्होंने बधाई भी दिया कि किस तरीके से जो सफल आयोजन कराया गया उसको लेकर के बधाई दिया है। हमारे साथ दिलीप कुमार जी जुड़ गए हैं, लगातार बातें करते रहते हैं। आप भी bpsc कार्यालय पहुँचे थे, किस तरीके से आपको ज्ञापन सौंपने पहुँचे थे लेकिन हटा दिया गया था, किन किन मांगों को लेकर के आप लोग अभी भी मांग है आप लोग की?
नहीं, bpsc के द्वारा नहीं हटाया गया था। bpsc के चेयरमैन सर ने तो बहुत सकारात्मक वार्ता किया, उन्होंने तो हम लोग को बुलाया भी था, तो हम लोग वो मिले भी थे, बात किए थे, लेकिन बाहर सकारात्मक जवाब मिला चेयरमैन सर के द्वारा। लेकिन बाहर निकलने के बाद कुछ पुलिसकर्मियों द्वारा बदतमीजी की गई, दुर्व्यवहार किया गया। 2-3 लोग थे जो व्यक्तिगत रूप से मुझे टारगेट किए हुए थे, वही लोग ऐसा किए हैं। पूरा पुलिस प्रशासन का इसमें हम नहीं समझते हैं कि कोई भूमिका होगी।
bpsc की कोई
नहीं, bpsc की इसमें कोई ये नहीं था। bpsc के द्वारा तो अच्छा व्यवहार किया गया, हमारी बातों को सुना गया और समाधान भी बताया गया कि हम इस तरह समाधान भी करेंगे। लेकिन बाहर निकलने के बाद 2-3 पुलिसकर्मियों के द्वारा बदसलूकी किया गया। हो सकता है उनका कुछ व्यक्तिगत जैसे दुश्मनी, हमको दुश्मन मान रहे हो किसी वजह से, तो बहुत सारी बातें अभी जो पेपर लीक में लोग पकड़े गए हैं, बहुत सारे सिपाही वो सेटिंग करके गए हैं और उसके बाद वो लोग सेटिंग का भी धंधा कर रहे हैं, तो ऐसे पुलिसकर्मी भी हैं बहुत सारे, तो हो सकता है इसलिए हमको टारगेट किए हों कुछ लोग, ये तो जांच का विषय है, लेकिन हम उससे डरने वाले नहीं हैं। और bpsc के द्वारा अच्छा रिस्पॉन्स रहा और सारी समस्याओं का समाधान करने का उन्होंने आश्वासन दिया। कुछ समस्याओं का समाधान हुआ भी और कुछ का भी हो रहा है। और अभी भी जो कटऑफ जारी हुआ, मार्क्स जारी हुआ, तो उसके बाद जो भी समस्या है उन सारी समस्याओं से हम चेयरमैन सर को अवगत कराएंगे और जो समस्या सबका समाधान होना चाहिए और होगा भी, मुझे उम्मीद है। और bpsc के द्वारा भी एक प्रयास किया जाएगा कि जो शिकायतें हैं उनको एक प्लेटफॉर्म पे रखा जाएगा, अभ्यर्थी को मौका दिया जाएगा और उस पर सुधार जरूर होगा।
लगातार बिहार में पेपर लीक होता रहा था, लेकिन bpsc ने इतनी अच्छे तरीके से परीक्षा लिया, आपने भी बधाई दिया, तमाम जो देश के बिहार के जो युवा हैं वो लोग काफ़ी प्रसन्न थे, लेकिन जैसे ही रिजल्ट है उसके बाद से लगातार हंगामे शुरू हो गया। आप लोग इसके बाद से फिर आप कह रहे हैं कि सुझाव दिया जा रहा है, कार्रवाई मतलब सुधार किया भी जा रहा है, लेकिन क्या संभव हो पाएगा जिस तरीके से 2 तारीख को अब तो नियुक्ति पत्र दिया जा रहा है?
देखिए, bpsc कि चेयरमैन जो atulprasad सर हैं, वो जब से आए हैं सुधार किए हैं bpsc में बहुत सारा, बहुत अच्छे से एग्जाम करवाए हैं, उनको हम धन्यवाद देते हैं। उनके ईमानदारी पे कोई संदेह नहीं है, उनकी कार्यशैली पे कोई संदेह नहीं है, लेकिन दिक्कत है कि वो खुद तो सारा काम नहीं कर सकते हैं ना, वो दिशा निर्देश देते होंगे। बाकी जो पहले से 10-10 साल से 8-8 साल से अधिकारी कर्मचारी जमे हैं, अमरिंदर कुमार के टीम का जो लोग हैं अभी भी उसमें ऑफिस में हैं, तो वो लोग तो कहीं ना कहीं गड़बड़ी करने के फिराक में हमेशा रहते होंगे। जब पेपर लीक bpsc का हो जाता था पहले, तो वैसे लोग अभी भी जमे हुए हैं, तो हो सकता है वैसे लोग अभी भी सेंधमारी करने में लगे हुए होंगे, तो इस वजह से कुछ गड़बड़ियाँ भी हो सकती है वो।
लगातार आप सवाल उठाते रहे।
तो इसलिए तो हम लोग कह रहे हैं चेयरमैन सर को कि आप खुद से जांच कीजिए, जहां भी कुछ गड़बड़ियां हैं उसको सुधार कीजिए। और शिक्षा विभाग का ये दायित्व है कि वो अच्छे से डॉक्यूमेंट्स वेरिफिकेशन करे, लेकिन शिक्षा विभाग ने लापरवाही किया है, जिसके वजह से ये सारी जो समस्याएं उत्पन्न हुई वो सिर्फ शिक्षा विभाग की लापरवाही से,
अभी बहुत सारे ऐसे बच्चे हैं जो अभ्यर्थी हैं, उनको नियुक्ति पत्र दे दिया गया, लेकिन सीटेट में स्टेट में वो फेल हैं और बहुत सारे ऐसे हैं जो
ये हड़बड़ी की वजह से हुआ है। bpsc को अपने इच्छा अनुसार रिजल्ट देने दिया जाता तो bpsc ने पहले भी कहा था कि पहले जो सीटेट अपीयरिंग या कोई अपीयरिंग में फॉर्म भरे उनका डॉक्यूमेंट्स लेंगे हम, मार्कशीट लेंगे, उसके बाद रिजल्ट जारी करेंगे। जो पास करेंगे उन्हीं को रखेंगे, बाकी लोग तो वैसे ही बाहर हो जाते उतना। लेकिन शिक्षा विभाग ने हड़बड़ी किया कि हमको एकदम रिजल्ट चाहिए, कल चाहिए, कल चाहिए, तो इस स्थिति में उन्होंने रिजल्ट जारी कर दिया। डॉक्यूमेंट्स वेरिफिकेशन शिक्षा विभाग ने कहा हम खुद करवाएंगे, तो इस वजह से ये परिस्थिति पैदा हुई है। शिक्षा विभाग दोषी है। शिक्षा विभाग और सरकार bpsc को मोहरा बनाकर कुछ खेला करना चाह रही होगी, यही हमको लगता है कि हो बीच में।
तब तो नियुक्ति पत्र दे दिया जाएगा, उसके बाद से क्या होगा? तो जो और
उसके सरकार का ये दायित्व बनता है, कर्तव्य बनता है कि एक भी फर्जी बहाली ना हो और सरकार जांच करवाए, जितना भी लोग इसमें सेलेक्ट हुए हैं सबके डॉक्यूमेंट्स का फिर से वेरिफिकेशन करवाए और जो भी फर्जी सर्टिफिकेट लगाए हैं या जिनके पास योग्यता नहीं थी और बहाल हो गए उन सबको बाहर किया जाए। और जितना सीट खाली होता है, चाहे जिस वजह से हो, नियोजित शिक्षक के वजह से हो, मान लीजिए नियोजित शिक्षक बहुत ज्वाइन नहीं करेंगे या 1 to 5 में है तो ऊपर में चले जाएंगे ऊपर के क्लास के लिए, तो जो भी सीट खाली हो उन सभी सीटों के लिए फिर से एक लिस्ट जारी किया जाए। ये हमारी मांग है जिस पे bpsc सहमत है, शिक्षा विभाग भी अब सहमत हो गया है।
तो आपने सुना किस तरीके से छात्र नेता दिलीप कुमार ने अपनी बातों को रखा। साफ साफ उन्होंने कह दिया कि जिस तरीके से bpsc तो हमारी बातों को लेकर के सहमत है, लेकिन जिस तरीके से शिक्षा विभाग भी अभी जिस तरीके से उसको एक तरीके से सकारात्मक पहल नहीं करे, लेकिन आने वाले समय में शिक्षा विभाग की तरफ से भी उम्मीद है कि सकारात्मक पहल हो जाएगी। लेकिन जिस तरीके से लगातार जो है bpsc के द्वारा परीक्षा भी लिया गया, उसको असफल आयोजन कराने को लेकर के लगातार बिहार के जो शिक्षक अभ्यर्थी थे उनमें खुशी था, लेकिन जैसे रिजल्ट जारी किया गया उसको लेकर के जो शिक्षक अभ्यर्थी bpsc कार्यालय पहुंच गए थे।
देखिए, बिहार में बड़े पैमाने पर जो है bpsc के द्वारा शिक्षक भर्ती का एग्जाम आयोजित किया जाता है, परीक्षा भी ली जाती है, रिजल्ट भी आया था, मेरिट लिस्ट, अंक पत्र सब प्रकाशित कर दिया गया। 2 तारीख को जो है सरकार जो है नियुक्ति पत्र भी देने जा रही है, लेकिन अभी भी काफी छात्र जो है नाराज है bpsc से।
अब bpsc ने इसको संज्ञान में लिया है और सकारात्मक पहल किया जा रहा है।
कई तरीके का जो है उंगली उठा रहे हैं रिजल्ट को लेकर, कई प्रकार की जो है भ्रांतियां हैं।
हमारे साथ छात्र नेता दिलीप कुमार ने बातों को रखा है।
इस
साफ साफ कहना है कि अगर जो भी फर्जी अभ्यर्थी को नियुक्ति पत्र दे दिया गया है उनसे वापस लिया जाए।
बीच हमारे साथ बात करने के लिए छात्र नेता दिलीप कुमार जी हैं, जो लगातार छात्रों के हित के लिए आवाज उठाते आए हैं।
हम लोग मांग की है, bpsc ने संज्ञान में ले लिया है और जल्दी ही तमाम जो मुद्दे हैं शिक्षक अभ्यर्थियों को लेकर के bpsc उस पर कार्रवाई करेगा।
bpsc कार्यालय भी ये मिल चुके थे, उसके बाद होता क्या है ये जानने की कोशिश करते हैं।
और हम लोग ये भी मांग किए हैं कि जो भी सीटें अगर खाली रह जाए उस पर फिर से दूसरी मेरिट निकाला जाए। तब देखने वाली बात है कि जिस तरीके से लगातार जो BPSC अभ्यर्थी आंदोलन कर रहे हैं उनकी बातों को कब तक शिक्षा विभाग सुन पाता है। तो ऐसे ही तमाम अपडेट से जुड़े रहने के लिए InsiderLive देखते रहें।